तो गाइस यह वाला जगाको ना आप लोग गौर करके देखिए क्या आप लोगो कुछ भी समझ में आ रही है कि कुछ दिर पे हैं मैं फिर से बहुत ज्यादा ड़ गई थी और में रूई को ढून में लगी कप्रों के नीचे दिर पे ना सब धूले हुए कप्रे रखे वे थ एक सेकेंड आप लोग देखते रहे हैं रूई की बदमाशिया रूई को चुपन चुपाई खेलने में बहुत इंटरेस्ट है देखिए रूई वो देखिए कम रूई कम वो देखिए आयायाय वो देखिए यस जगापे में ढून्-ढून के हैरान हो गई फिर से मुझे लगा काहा चली गई वो देखिए नीचे जम्प किया वो देखिए यह यह ऐसा बतमाशिक बच्चा हैना में क्या बताओ पूड़े घर में यह शैतानियां करते रहते हैं रोई, रोई बेट्टू, देखी देखी पेर से गया, फिर से वो आई तिंक उपर में जलांग मारेंगे, क्या करेंगे, I don't know, रोई, आप बार-बार कहां गाई वो देखिए, फिर से वो बैलकिनी में गई, और मुझे बहुत डर लगती है, बैलकिनी में वो वाले जगा से जलांग ना मार दे, बट वैसे तो बहुत चालाख है, इसको देखिए, ये मुझे ना इतना डरा देती है, इतना डरा देती है, में बाहर से आके फ्रेशों के ऊपर के रूम में आई आके देखिए मेरा रूई नहीं मिल रही है फिर से वो अंदर पे गुज गई कहा पर वो देखिए वो कटन हिल रही है थोड़ी थोड़ी आप लोगो समझ वो देखिए तो इधर पे ना धेर सारी कपड़े धुले वे आप देखिए और में उपर के रूम पे आके करीवण एक देर घंटे के लिए कुछ काम से घर पे आके देखिए मेरी रूई कहीपे मुझे नहीं मिल रही है फिर से मुझे लगा भी का डूंडू में उसको फिर से मेरी टेंशन ब्लट पिशर लग थे हाई हो गए मुझे ल मैं आप लोगों को दिखाती हो मतलब जैसे जैसे मेरी रूई बड़े हो रहे है वैसे वैसे उसका शैतानी भी बढ़ते जारी है बढ़ते जारी है कम होने का नाम नहीं है मुझे लग रहे थे हां वो बच्चा मतलब छोटा है इस वज़े से हो रहे हो जाएंगे ठीक बट नहीं मेरे कोई भी राबिट ऐसा रही है कि कोने देखते ही वो छुपना स्टार्ट कर जीती इस कोने में उस कोने में पर जिदेर पर भी कोना मिले और वो छुप जाती है और इसका कलर डार खोने के वज़ेसे न ढूनना भी मुश्किल हो जाती है कि कहां गई यह लेके चार तीन चार पर हो गए है कि वो बार बार इदर उदर गाइब हो रही है देखें मैं आपको दिखाने की कोशिश करें अरे लाइंटिंग का प्रॉब्लम हो रही है कोई गली रहे है और यह इतना कपरा देखके न आप लोग डर मत जाना की यह क्या हालते साब धुलेबे कपरे फोल्ट करने के लिए रखे हुए है टाइम में नहीं मिल पारी है उपर से ये बदमाश बच्चों को लेकर मैं परिशान हो चुकी हूँ लिटरली मैं परिशान हो चुकी हूँ current तो चलिए गाइज मुझे यही दिखानी थी आप लोगों को कि बच्चे घर पे रहने से खाना पीना देने से ऐसा नहीं होती है परिशान भी कितना होनी पड़ती है आप लोग देख सकते आखों के सामने है और उपर से रूई के साथ तो ये परिशानिया करीबन मेरी 10-15 मिनिट से में पूरा घर चांटमिन की मुझे नहीं मिल रही थे फाइनली मुझे मिली और उसके बाद मेरी बनी को लेके भी एक टेंशन चल रही है कि उसका हेल्थ को इच प्राब्लम ना हो जिसे टेक कियर करना ये वो और उपर से रूई मुझे इतना परिशान करती है डॉलर उपर पे सिंबा वगेरा उसका बच्चा चेरी मेरा दिमाग गूम जाती है लिटरेली मैं क्या कर समझने आते इतने सारे बच्चों को हांडिल करना बिलकुल भी मतलब आसान काम नहीं होती है जिसके पास इतने सारे एक दो पेट्स होते न तो बिलकुल ठीक थे और कबसे तो मेरी मिठ्टू एंटीटू तो उधर पर ही नानीगर की उधर पढ़े फिर भी इतने सारे बच्चे को लेगे ना उसके बाद खुद का पर्सनल लाइफ एक बिजनेस है यह वो सब कुछ संभालते संभालते ना मैं खुद कोई टाइम नहीं देबाती हू सही से तो जो भी हो गाइज चोटा सा विडियो मेरी रूही को देखकर आप लोग को क्या मतनब थ्यार में आ रही कुछकी मैं कमें करके दगाना क्या आप रोकी भी रैबिट शैतान है इस तरीकी की बदमाश है मुझे जरर कमिन करना रूई तो दिन बदिन बहुत बदमाश हो रही है बहुत तो चलिए गाइस मुझे नेक्स रेडियो पे तब तक के लिए बाई सी यू बाई बाई